Friends, smart education academy के डेली लेक्चर में आप सभी का स्वागत है। देखिए, आज हम लोग Ethics के एक क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो ये क्वेश्चन आपके 2020 में जीएस पेपर 4 में पूछा गया है। पहले हम लोग देखिए क्वेश्चन को समझते हैं। देखिए, यहाँ पर जो भी सेंटेंस दिए जाते हैं इसके बारे में आपको अपने विचार लिखने होते हैं, यानी कि किसी महान व्यक्ति ने कोई बात कही थी पहले के समय में, उस बात का आपके लिए क्या महत्व है, आप किस तरह से उस बात का अर्थ निकालते हैं, ये चीज आपसे पूछी जाती है। तो देखिए, यहाँ पर Swami Vivekanand जी का एक सेंटेंस दिया गया है। सेंटेंस है, किसी की भर्त्सना नहीं कीजिए, अगर आप मदद का हाथ आगे बढ़ा सकते हैं तो ऐसा कीजिए, यदि नहीं तो आप हाथ जोड़िए, अपने बंधुओं को आशीर्वचन दीजिए और उन्हें अपने मार्ग पर जाने दीजिए। देखिए क्या कहा जा रहा है, Condemn none, if you can stretch out a helping hand do so, if not fold your hands, bless your brothers and let them go their own way. यानी कि देखिए कुल मिलाकर के ये कहा जा रहा है कि आप किसी की भर्त्सना मत कीजिए, अगर आप उसकी मदद कर सकते हैं तो मदद कर दीजिए, लेकिन अगर आप मदद नहीं कर सकते तो कम से कम उसकी भर्त्सना मत कीजिए, उसको आगे बढ़ने का एक आशीर्वाद दीजिए। अब देखिए, पहली चीज यहाँ पर जो आपको समझना होगी वो ये है कि भर्त्सना और आलोचना दो अलग-अलग चीजें होती हैं। अगर आपने इन दोनों को मिक्स कर दिया तो आपका आंसर गलत हो जाएगा और बहुत बुरी तरह से गलत हो जाएगा। तो भर्त्सना और आलोचना यानी कंडेम और क्रिटिसाइज करना, इन दोनों का अलग-अलग मतलब है। इसको थोड़ा सा समझते हैं। देखिए भर्त्सना क्या है, मान लीजिए कि आपके पास एक आ, कोई व्यक्ति आता है जिसने एक पोएम लिखी है। अब वो पोएम आपके हाथ में पकड़ाता है और बोलता है कि चलिए इसको आप पढ़िए, देखिए कैसी लगती है। अब मान लीजिए आपको पोएम्स के बारे में अच्छी नॉलेज है, जो काव्य होता है इसकी आपको अच्छी जानकारी है, और इस आधार पे आप उस व्यक्ति को बताते हैं कि देखिए एक अच्छे काव्य में ये ये विशेषता होना चाहिए और आपका जो काव्य है उसमें इन विशेषताओं की कमी है, यानी कि ये जो गुण है नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो आपको अभी अपने काव्य में और सुधार करने की आवश्यकता है। तो ये आपने भर्त्सना नहीं की है, ये आलोचना की है और इससे सामने वाले व्यक्ति को लाभ होगा। ये जो व्यक्ति है इसको पोएम, अपनी पोएम के बारे में जो एक वास्तविक स्थिति है वो पता चलेगी। अब देखिए भर्त्सना क्या होती है। एक व्यक्ति आया आपके पास अपनी पोएम लेकर के, हो सकता है आपको पोएम के बारे में, काव्य के बारे में 0% जानकारी है, लेकिन आप तुरंत ही भर्त्सना कर देते हैं, उसका मजाक उड़ा देते हैं, या फिर आप कह देते हैं कि कवि का जीवन कोई जीवन नहीं होता है। इस तरह की जब आप बातें करते हैं तो इसको कहते हैं भर्त्सना करना। अब देखिए ये जो भर्त्सना होती है ये बेसिकली लोगों का मनोबल तोड़ती है।
ये सामने वाले का जो मनोबल है, काम करने का जो एक कह लीजिए कि अ, व्यक्ति का कॉन्फिडेंस है, उसको तोड़ देती है। तो ये पहली चीज हो गई कि भर्त्सना और आलोचना का अंतर। अब देखिए ये भर्त्सना का सामना कहाँ-कहाँ करना पड़ता है। जैसे कि अगर आप अब्दुल कलाम जी की अ, भारत के जो पूर्व राष्ट्रपति रहे हैं अब्दुल कलाम जी, अगर उनकी आप ऑटोबायोग्राफी पढ़ें तो वहाँ पे आपको पता चलेगा कि जब उन्होंने, जब वो अलग-अलग मिसाइल्स बना रहे थे और जब अग्नि का परीक्षण किया जाना था, तो उस समय अग्नि का जो परीक्षण है ति-, आ, शायद 3 से 4 बार जो है फेल हुआ था, यानी कि परीक्षण नहीं हो सका था। और उस समय उन्हें बहुत ज्यादा मजाक का सामना करना पड़ा था, लोग मजाक बना रहे थे, बहुत ज्यादा उनकी भर्त्सना हो रही थी, क्योंकि वो कार्यक्रम के प्रमुख थे। तो निश्चित रूप से जब आ, संस्थान की भर्त्सना हो रही थी तो उसमें वो भी सम्मिलित थे। तो अब देखिए इसी चीज को कहा जा रहा है कि ये भर्त्सना मत कीजिए। अब देखिए ये जो भर्त्सना है आपका जो साइंस एंड टेक की फील्ड है, इसमें अक्सर सामने आती है। जैसे कि जब भारत में मंगलयान छोड़ा गया, उस समय क्या हुआ, मंगलयान की बहुत ज्यादा भर्त्सना की गई, जबकि ये एक अच्छा काम हो रहा था, लेकिन फिर भी अलग-अलग काफी कुछ इलॉजिकल यानी कि अतार्किक बातों के आधार पे इसकी भर्त्सना की गई। तो ये भी एक आ, इसी से जुड़ा हुआ फैक्ट है। लेकिन अभी के समय में देखिए हमारा जो भारत है इसमें एटीट्यूड में बहुत बड़ा चेंज भी आया है। किस तरह से चेंज आया है, देखिए इन्हीं चीजों को आपको एनालाइज करके एक साथ लिखना होता है। जैसे कि जब चंद्रयान 2 छोड़ा गया, देखिए चंद्रयान 2 हमारा जब छोड़ा गया तो ये फेल हो गया, और जब ये फेल हो गया इसके ऊपर पूरे देश की नजरें टिकी थी, लेकिन इसके बाद भी किसी ने इसकी भर्त्सना नहीं की, ये नहीं कहा कि ये फेल क्यों हो गया, जो इसरो है वो बेकार है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि सभी ने इसका खुले मन से स्वागत किया। उन्होंने कहा, आ, सभी पूरे देश ने कहा, प्रधानमंत्री ने भी हमारे कहा कि देखिए जो इस तरह के बड़े काम होते हैं उसमें असफलताएं चलती रहती हैं, तो ये कोई आ, ऐसी बात नहीं है जिसको लेकर के इसरो की भर्त्सना की जाए। तो ये जो आ, कह लीजिए एक एटीट्यूड में चेंज है वो देखा जा रहा है। अब देखिए इसी क्वेश्चन का एक दूसरा पक्ष भी है। अच्छा, इसको आप महिलाओं से भी जोड़ सकते हैं कि कई बार क्या होता है जब एक महिला रोजगार के लिए आगे बढ़ती है, कोई भी नए तरीके का काम करती है, तो उसको समाज की बहुत ज्यादा भर्त्सना का सामना करना होता है। ये आलोचना नहीं होती है, ये भर्त्सना होती है, जिसमें मान लीजिए एक महिला किसी नए तरीके का उद्योग लगा रही है, कोई कुटीर उद्योग लगा रही है, कोई छोटा सा काम कर रही है, तो पूरा का पूरा समाज उसके विरुद्ध हो जाता है। इसको भी आप लिख सकते हैं। लेकिन देखिए जो मुख्य चीज है जहाँ से मुझे लगता है ये क्वेश्चन बनाया गया है, वो है इस समय की जो ट्रोलिंग की संस्कृति है। जैसे कि ट्विटर है या फेसबुक है, इस तरह के जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है, इसमें एक संस्कृति चल गई है कि जैसे ही किसी व्यक्ति से कोई गलती होती है तो उसको बहुत ज्यादा भर्त्सना का सामना करना होता है। देखिए जो मनुष्य है उससे गलतियाँ होती रहती हैं, तो आ, क्योंकि ह्यूमन है तो जाहिर सी बात है उससे गलती भी होगी। लेकिन होता क्या है कि उसी व्यक्ति का जो सोसाइटी में कंट्रीब्यूशन है कई बार बहुत ज़्यादा होता है, उस व्यक्ति ने समाज के लिए बहुत कुछ किया होता है, पर जब उस व्यक्ति से गलती होती है तो ये जो ट्रॉल संस्कृति के लोग हैं, जो ट्रॉलर्स जिसे कहते हैं, ये लोग इसके जो आ, इस व्यक्ति का जो सोशल कंट्रीब्यूशन वगैरह है इसके ऊपर कोई भी ध्यान नहीं देते हैं। ऐसा लगता है कि ये व्यक्ति पूरी तरह से एक बुरा व्यक्ति है और इसके चरित्र में कोई भी अच्छी चीज नहीं है। बहुत बुरी तरीके से उसको भर्त्सना का सामना करना पड़ता है। तो ये जो ट्रॉल संस्कृति है ये पूरी तरह से देखिए भर्त्सना से जुड़ी है। इसमें आलोचना बहुत कम होती है, लोग तथ्यों के आधार पर बिल्कुल भी बात नहीं करते हैं। जो भी बात होती है वो केवल अपने बने बनाए दृष्टिकोण के आधार पे, एक जिसको कहते हैं कि आ, रूढ़िवादी दृष्टिकोण, एक रूढ़िवादी दृष्टिकोण के आधार पे ही यहाँ पे अधिकतर ट्रॉलिंग होती है। और जो व्यक्ति का पुराना जीवन रहा है, जो उसने देश के लिए समाज के लिए किया है, उन चीजों को नकार दिया जाता है और उस एक व्यक्ति की जो एक गलती है या जो उसे गलत समझ लिया गया है उसी के आधार पे उसके पूरे चरित्र को जज कर लिया जाता है। तो ये भी एक भर्त्सना का नया रूप है जो समाज में दिखाई दे रहा है। तो ये फ्रेंड्स आपका आंसर हो गया। आप देखिए इसमें 150 वर्ड्स लिखने हैं, तो जितने पॉइंट मैंने आपको बताए हैं अगर आपको इसमें से 50% पॉइंट भी, आ, एग्जामिनेशन में याद आ जाते हैं, या फिर कह लीजिए अगर आप 50% भी इसका एनालाइज कर लेते हैं तो आपका एक अच्छा आंसर लिख जाएगा।